राधारी दिली में लगने लगा हेडर आखिर क्यों क्योंकि यहां पर बदमाशों के होसले बुलंद हैं छोटी सी घटना के बाद ही यहां पर गोलिया चलने लगती हैं कुछ इसी तरह की एक वारदात का शिकार हुई तिस साल की सिम्रंजीत को जी है इसक्ता हम गोकुल पू साथ सवार थी दो बच्चे साथ में थे यह लोग जब अभी फ्लाइवर की तरफ बढ़ ही रहे थे कि तभी इनकी एक टूविलर सवार एक दूसरे शेस के साथ बहस हो गई आपस में दोनों के जो टूविलर से वो टकर आ गए उसके बाद वो शक्स जो था टूविलर सवा वो इस फ्लाइवर के उपर चड़ गया जबकि सिम्मन जीत को और नीचे आप फ्लाइवर दिख रहे हैं तो नीचे की तरफ से ही सीधा इदर आगे अपने पती के साथ आगे बढ़ी अभी ठीक इसी जगापर जहाँ पर यह एंबुलेंस पहुची है यहाँ पर बुलेट पर बैठी हुई सिम्मन जीत अपने पती के साथ पहुची थी कि तब ही वो शक्स जो की टूविलर पर सवार था इस फ्लाइवर पर पहुच गये था यहाँ पर अपना टूविलर रोकता है और पिस्टल निकाल कर यहां से ठीक नीचे सिम्मन जीत कोर के ओपर गोली चला द चलता है कि सिम्मन जीत को गोली लग गया है वो तुरंत बुलेट को रोकता है और उसके बाद एक आटो यहां से हायर करके जीट भी अस्पतार लेकर जाता है लेकिन सिम्मन जीत को और को डॉक्टर मृत घोशित कर देते हैं आप सोचिए रहा चलते हैं दोनों की बुलेट और स्कूटर मोटर सैकिल आपस में टकराई एक छोटी सी कहा सुनी हुई उसके बाद वो जो शक्स है वो इस फ्लाइवर पर आगे बढ़ने लगा और सिम्मन जीत को और नीचे से एक दूसरे रास्ते से अपने पती के साथ आगे बढ़ गई लेकिन वो छोटा सा जगड़ हैं तो आखिरकार क्यों राजधानी वास्यों के अंदर इतना गुसा है कि रोड रेज की छोटी सी घटना में किसी की जान ले ले या फिर बदमाश्यों के हौसले इतने बुलंद है कि उन्हें लगता है कि शायद वारदात को अंजाम देने के बाद उनका कुछ नहीं होग और वो इस तरीके की वारदातों को अंजाम देकर फरार हो जाते हैं कहीं ना कहीं दिल्ली के लॉय और पर सवाल खड़े होते हैं वरुन जैन एबीपी न्यूज दिल्ली